हेलो दोस्तों, सनी पाजी की फिल्म गदर 2 जहां बॉक्स ऑफिस पर बड़े बड़े रिकॉर्ड सेट कर रही है, तो वहीं सुपरस्टार अक्षय कुमार की फिल्म OMG 2 भी बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छा कलेक्शन कर रही है। तो आज की इस वीडियो में हम इन दोनों ही फिल्मों के टोटल 4 दिनों के world wide box office collection के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करना और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो सबसे पहले बात करें सुपरस्टार अक्षय कुमार की फिल्म OMG 2 के बारे में। OMG 2 film जो कि सेक्स एजुकेशन जैसे मुद्दे पर बनाई गई थी। फिल्म में सेक्स एजुकेशन जैसे मुद्दे को काफ़ी खुलकर दिखाया गया है। फिल्म की रिलीज से पहले तो फिल्म की हाइप ज़्यादा कुछ नहीं थी, लेकिन जैसे ही ये फिल्म रिलीज हुई और इस फिल्म के रिव्यू सामने निकल कर आए तो पब्लिक भी इस फिल्म के लिए एक्साइटेड हो चुकी है। जहां पर OMG 2 के पब्लिक और क्रिटिक रिव्यू गदर 2 के मुकाबले भी काफ़ी बेहतरीन निकल कर आ रहे हैं। सुपरस्टार अक्षय कुमार, यमी गौतम और पंकज त्रिपाठी की ये फिल्म, जिस फिल्म का बजट लगभग 60 करोड़ रुपए है, फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 2000 से भी ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। जैसा कि सुपरस्टार अक्षय कुमार की पिछली फिल्में बॉक्स ऑफिस पर बैक टू बैक फ्लॉप रही है, तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तैयार है। फिल्म के पहले, दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन काफी शानदार निकल कर आए, लेकिन फिल्म आज अपने चौथे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा कलेक्शन कर रही है। फिल्म के day wise box office collection की बात करें तो फिल्म ने अपने पहले दिन रिलीज के दिन 10 करोड़ 26 लाख रुपए का Indian net box office collection किया था और फिल्म का दूसरे दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 15 करोड़ 30 लाख रुपए रहा और फिल्म ने अपने तीसरे दिन 17 करोड़ 55 लाख रुपए का इंडिया नेट कलेक्शन किया है और फिल्म आज अपने चौथे दिन पर लगभग 11 करोड़ 50 लाख रुपए का इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है। तो फिल्म का टोटल 4 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन 54 करोड़ 61 लाख रुपए का हो चुका है। वहीं फिल्म का टोटल 4 दिनों का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन लगभग 65 करोड़ रुपए हो चुका है। फिल्म 4 दिनों में ओवरसीज ग्रॉस कलेक्शन लगभग 12 करोड़ रुपए का कर चुकी है। तो फिल्म का टोटल 4 दिनों का world wide gross collection 77 crore रुपए हो चुका है। तो दोस्तों फिल्म का बजट 60 करोड़ रुपए है, तो फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर हिट होने के लिए लगभग 80 करोड़ रुपए की कमाई करनी होगी, जो कि ये फिल्म आसानी से कर सकती है और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म भी साबित हो सकती है। वैसे आपने सुपरस्टार अक्षय कुमार की फिल्म OMG 2 देखी तो ये फिल्म आपको कैसी लगी, सुपरहिट या फिर सुपर फ्लॉप? लेकिन अगर बात करें बॉलीवुड के असली एक्शन सुपरस्टार सनी पाजी की फिल्म गदर 2 के अब तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो गदर 2 फिल्म जिस तरह से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करती जा रही है, इससे यह कहना गलत नहीं होगा कि फिल्म अपना एक नया रिकॉर्ड सेट करने वाली है, जिसका रिकॉर्ड तोड़ पाना हर किसी फिल्म के बस की बात नहीं होगी। फिल्म ने लोगों को इस तरह दीवाना बना दिया है कि कई सारे लोगों का इस मूवी को एक बार देखने से मन नहीं भरा है, तो लोग इस फिल्म को 2 या 3 बार देखने जा रहे हैं, जिसमें सनी पाजी के जबरदस्त एक्शन, डायलॉग और ये फिल्म लोगों को काफी ज्यादा पसंद आ रही है। लोग सनी देओल को उसी जबरदस्त एक्शन अवतार में देखने और फिर से तारा सिंह और सकीना की जोड़ी को देखने के लिए पब्लिक इस फिल्म को भर भर के देखने जा रही है, जहां पर इस फिल्म को पब्लिक का काफी ज्यादा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। फिल्म का बजट लगभग 100 करोड़ रुपए, लेकिन ये फिल्म 3 दिनों में अपने बजट से भी कहीं ज्यादा कमाई कर चुकी है। तो फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हो चुकी है। अब देखना होगा ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 500 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करेगी या फिर नहीं। फिल्म के अभी तक के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो फिल्म ने अपने पहले दिन world wide box office collection लगभग 53 करोड़ 30 लाख रुपए का किया था और फिल्म का 2 दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 108 करोड़ 20 लाख रुपए का रहा था। और फिल्म ने कल अपने तीसरे दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन 51 करोड़ 70 लाख रुपए का किया है और फिल्म आज अपने चौथे दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 33 करोड़ रुपए का कर रही है। तो फिल्म का टोटल 4 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 167 करोड़ रुपए हो चुका है। वहीं फिल्म का टोटल 4 दिनों का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन लगभग 198 करोड़ रुपए हो चुका है। फिल्म 4 दिनों में ओवरसीज ग्रॉस कलेक्शन लगभग 26 करोड़ रुपए का कर चुकी है। तो फिल्म का टोटल 4 दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन लगभग 224 करोड़ रुपए के आसपास हो चुका है। फिल्म 4 दिनों में 200 करोड़ रुपए का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन कर चुकी है और अभी तो ये फिल्म काफी लंबी चलने वाली है, तब तक तो ये फिल्म कई सारे नए रिकॉर्ड्स बनाने वाली है। वैसे आपको क्या लगता है सनी पाजी की फिल्म गदर 2 का life time box office collection कितना होने वाला है और ओ my God 2 और गदर 2 में से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है?